Eight wheeler watermelon truck. Shambhu के पास एक ट्रक था। शंभू अपने ट्रक के साथ कोई ना कोई इन्वेंशन करता ही रहता था, पर इस बार शंभू ने कुछ अलग ही इन्वेंशन किया था। शंभू ने अपने ट्रक को एक आठ पहियों वाला वाटरमेलन ट्रक बना दिया था। फिर क्या, शंभू अपना ट्रक लेकर निकल पड़ता है। अरे यार, इसे चलाने में बहुत अच्छा लग रहा है, बहुत मजा आ रहा है और आठ पहियों की वजह से तेजी से भी चल रहा है। शंभू बड़ा ही खुश होकर ट्रक को चला रहा था। उसके इस आठ पहियों वाले वाटरमेलन ट्रक को देखकर गांव वाले भी चकित हो जाते हैं। शंभू को रास्ते में उसका दोस्त मिलिंद मिलता है और उसे रोककर मिलिंद कहता है, अरे रुक जाओ यार, ये तुम्हारा नया इनोवेशन तो बड़ा ही कमाल का है। शंभू अपने ट्रक से नीचे उतरता है और कहता है, फिर नहीं तो क्या, तूने क्या मुझे ऐसा वैसा समझ रखा था? क्यों, मस्त है ना मेरा आठ पहियों वाला वाटरमेलन ट्रक? अरे सुन यार, मुझे भी एक बार चलाने दो ना इसे। अरे नहीं नहीं, तुम इसे नहीं चला पाओगे। इसे चलाने के लिए तुम्हें स्पेशल ट्रेनिंग लेनी होगी। कभी फुर्सत मिलेगी तो सिखाऊंगा तुम्हें। चलो आप चलता हूँ, जमींदार जी के तरबूज बाजार ले जाना है। इस तरह शंभू मिलिंद को बाय करके सीधा जमींदार जी के खेत जाता है। तरबूजों को वो अपने ट्रक में लोड कर देता है और बाजार जाने के लिए निकलता है कि तभी वहां जमींदार आ जाते हैं और उसे कहते हैं, अरे वाह शंभू, सारे गांव वाले तुम्हारे ही इस आठ पहियों वाले वाटरमेलन ट्रक की तारीफ कर रहे हैं। मुझे तो पहले यकीन नहीं था, पर अब खुद देखने के बाद यकीन हो गया है। और तरबूज बेचने बाजार जाता है। आठ पहियों की वजह से वो बहुत ही जल्दी बाजार पहुंचता है। सारे तरबूज बेचकर शंभू वापस आने लगता है कि तभी उसे रास्ते में दो डाकू रोक लेते हैं। एक डाकू बंदूक की नोक उसके सर पर रखता है और कहता है, अरे चल, जितना भी पैसा है वो सब दे दे, नहीं तो जान से हाथ धो बैठोगे। शंभू डर के मारे तरबूज बेचकर जो पैसा मिलता है वो पैसा उन डाकू को दे देता है और जल्दी से गांव आ जाता है और सीधा जमींदार जी के घर जाता है। वहां जाकर वो जमींदार जी को सारी हकीकत बताता है, पर जमींदार जी को शंभू पर यकीन नहीं होता और वो कहता है, अरे हमारे गांव में तो कोई डाकू वाकू नहीं है, ये सब तुम झूठ कह रहे हो पैसे लूटने के लिए। देखो, अगर पैसों की कमी है तो मुझे बताओ, लेकिन ऐसी चोरी का झूठा बहाना तो मत बनाओ। नहीं जमींदार जी, मेरा यकीन कीजिए, मैं झूठ नहीं बोल रहा। लेकिन इसमें मेरा तो नुकसान हुआ ना, उसका क्या? देखो शंभू, इसके बाद अगर ऐसा हुआ तो मैं तुम्हारा ये आठ पहियों वाला वाटरमेलन ट्रक ले लूंगा, समझे तुम?
शंभू वापस घर आ जाता है। वो बड़ा परेशान रहता है। जमींदार जी उसकी बातों पर यकीन नहीं कर रहे थे और अगर ऐसा फिर से हुआ तो उसका ट्रक उसके हाथ से चला जाएगा, ये सोच भी उसे डराती रहती है। तभी वहां मिलिंद आता है और वो कहता है, अरे भाई इतना परेशान क्यों हो, क्या हुआ? शंभू मिलिंद को सारी बात बताता है और ये भी बताता है कि उसे दो दिन बाद फिर से बाजार जाना है। अगर तब भी वैसा ही हुआ तो फिर वो क्या करेगा। इस पर मिलिंद कहता है, लेकिन बात तो सही कही यार, मैंने भी आज तक कभी किसी डाकू के बारे में कुछ नहीं सुना। अगर डाकू रहते तो वो सबको लूट लेते ना, सिर्फ तुझे ही क्यों? तो क्या तुझे भी लगता है कि मैं झूठ बोल रहा हूं? अरे नहीं, इस बार मैं आता हूं तेरे साथ, चुपके से ट्रक के अंदर बैठा रहूंगा। जैसे ही वो डाकू आएंगे मैं उन पर पत्थर से हमला करूंगा। अरे दोस्त, तुमने बिल्कुल ठीक कहा और इस बार मैं तुम्हें मेरा ट्रक जरूर चलाने दूंगा। दो दिन बाद फिर से शंभू जमींदार जी के तरबूज बाजार बेचने जाता है। उस दिन उसके साथ मिलिंद भी ट्रक में छुपा रहता है। बाजार से वापस आते वक्त सच में फिर से वो डाकू उसका ट्रक रोकते हैं और पैसों की मांग करने लगते हैं। तब मिलिंद उन पर पत्थर फेंकने लगता है। पत्थर की वजह से उनकी बंदूक नीचे गिर जाती है। तब बड़ी हिम्मत करके वे दोनों भी डाकू को पकड़ लेते हैं और उन्हें मारने लगते हैं। तब वो डाकू कहता है, अरे हमें माफ कर दो, ये सब तो जमींदार के कहने से किया है, उन्हें तुम्हारा ये ट्रक चाहिए था इसलिए। नहीं, ऐसा नहीं हो सकता, तुम झूठ बोल रहे हो। नहीं नहीं, ये सब सच है, चाहे तो देखो, ये बंदूक भी नकली है। शंभू और मिलिंद को सारी बात समझ आती है कि आठ पहियों वाले Watermelon Truck को पाने के लिए जमींदार जी ने यह रचा हुआ खेल है। फिर दोनों भी उन नकली डाकू को लेकर जमींदार जी के घर जाते हैं। जमींदार जी की सारी पोल खुल गई रहती, इसलिए वो कुछ नहीं कह पाते। वाह जमींदार जी, क्या खेल खेला, पर आज मेरी दोस्त की वजह से मैं आपके इस खेल में फंसने से बच गया। आज के बाद मैं आपके लिए कोई काम नहीं करूंगा। ऐसा कहकर शंभू और मिलिंद अपने आठ पहियों वाले Watermelon Truck को लेकर वहां से चले जाते हैं। Magical diamond tree house. काफी समय पहले की बात है, रामपुर नाम के गांव में माधव नाम का किसान अपनी पत्नी और बेटे के साथ रहता था।
वो खेती बाड़ी करके मेहनत करता और पैसे कमाता था, लेकिन दिन भर मेहनत करने के बाद भी उसके खेत की फसल अच्छी नहीं उगती थी, क्योंकि वो गरीब था और खेत में बाकी सुविधाएं करने के लिए उसके पास पैसे नहीं रहते थे। माधव की पत्नी अपने पति की ये हालत देखकर कहती है,
आप दिन भर इतनी मेहनत करते हो, पर मुनाफा बिल्कुल भी नहीं होता। ऐसे कैसे चलेगा जी? मुझे तो कुछ समझ नहीं आ रहा।
और मैं क्या कर सकता हूँ? खाद हो या कीटनाशक, सबके लिए तो पैसे ही चाहिए और वो हमारे पास नहीं है। रोज माधव अपने खेत में काम करता। एक दिन वो रोज की तरह अपने खेत में काम कर रहा था कि अचानक उसे एक बहुत पुराना मटका खेत में मिलता है। वो उसे देखकर कहता है, अरे ये तो काफी पुराना मटका दिख रहा है, कहीं इसमें खजाना तो नहीं? चलो खोल कर देखता हूँ। ये सोचकर माधव उस मटके को जमीन से बाहर निकालता है और उसे खोलता है तो उसमें ना तो कोई खजाना था और ना ही कोई रुपया। ये देख माधव कहता है, अरे ये क्या, क्या सोचा था और क्या हो गया। यहाँ पर खजाना तो छोड़ो, एक रुपए का ठेला भी नहीं है और पता नहीं ये क्या गंदा सा कपड़े का टुकड़ा है। शाम होते ही माधव उस कपड़े के टुकड़े को लेकर घर चला जाता है और अपने बीवी को सारी बात बता देता है और उस कपड़े को बीवी को देते हुए कहता है, ये लो, ये कपड़ा शायद तुम्हें रसोई में काम आएगा। माधव की पत्नी उस कपड़े को साफ करके रोटियां सेकने के लिए रखती है कि अचानक से वो कपड़ा जैसे ही गर्म होता है उस कपड़े पर एक नक्शा उभर आता है। माधव की पत्नी को ये बात समझ आती है और वो अपने पति से कहती है,
अजी सुनते हो, जरा इधर आओ तो जल्दी, ये देखो मुझे क्या मिला।
अरे क्या मिला? ऐसे क्यों चिल्ला रही हो जैसे कोई खजाना मिला हो?
जी हाँ, कुछ ऐसा ही है, जरा देखो तो सही।
माधव पत्नी के पास जाकर उस कपड़े को देखता है तो उस पर एक नक्शा दिखाई देता है। वो समझ जाता है कि वो किसी खजाने का नक्शा है। उसकी पत्नी कहती है,
देखो जी, आप कल सुबह ही इस खजाने को ढूंढने के लिए चले जाओ।
ठीक है, मैं कल सुबह ही खजाने की तलाश में निकल जाता हूँ। ऐसा कहकर माधव दूसरे दिन सवेरे ही उस खजाने की तलाश में निकल पड़ता है। काफी दिन चलने के बाद वो एक घने जंगल में पहुंचता है और जैसे ही वो उस जगह को देखता है तो वहां कुछ नहीं होता, सिर्फ मामूली पेड़ ही पेड़ होते हैं। उसे देखकर वो वही बैठा रोता रहता है। रोते रोते माधव वही सो जाता है। लेकिन आधी रात को अचानक कुछ रोशनी से उसकी नींद खुलती है और वह जब देखता है तो वहां उसे एक पेड़ दिखाई देता है। उसे देखकर वो देखता ही रहता है और कहता है, अरे ये तो वही जगह है जो नक्शे में है। यहाँ पर तो कोई खजाना नहीं, पर यह पेड़ है जिसके ऊपर एक घर भी बना हुआ है।
शायद इसी ट्री हाउस के अंदर कोई खजाना होगा, चलकर देखता हूँ। उस ट्री हाउस को देखकर माधव सीढ़ियों से ऊपर चढ़ता है, लेकिन ट्री हाउस के अंदर कुछ नहीं होता, जिस वजह से वो फिर से मायूस हो जाता है। माधव कहता है, अरे ये क्या, मेरी किस्मत ही फूटी है, कितना भी कोशिश करूं कुछ हासिल नहीं हो रहा है। ऐसा कहकर वो उसी ट्री हाउस में सो जाता है। आधी रात हो जाती है। चंद्रमा की रोशनी उस ट्री हाउस के अंदर आती है। वो रोशनी माधव के ऊपर गिरती है। माधव उठ जाता है और देखता है तो चांद की रोशनी से उस ट्री हाउस में हीरे आते हैं। ये देखकर माधव बड़ा खुश हो जाता है। वो सारे हीरे इकट्ठे करने के लिए सामने आता है। तभी वो पेड़ उसे कहने लगता है, सुनो माधव, तुम ये हीरे उतने ही ले सकते हो जितनी तुम्हें जरूरत है। अगर तुमने ज्यादा लेने का लालच किया तो ये पेड़ तुम्हें सजा दे देगा और तुम्हें कोई जानवर बनकर बाकी की जिंदगी बितानी पड़ेगी। अरे तुम तो जादुई पेड़ हो, हीरे भी दे रहे हो और बात भी कर रहे हो। ठीक है, जैसा तुमने कहा मैं इस बात को ध्यान में रखूंगा। दूसरे दिन माधव सारे हीरे लेकर अपने घर चला आता है। उसकी पत्नी उसे कहती है,
अरे वाह जी, ये तो बड़ा अच्छा हुआ है, इतने सारे हीरे मिले, अब हमारे दुख के दिन दूर हो जाएंगे।
इस तरह से माधव हर महीने उस जंगल खजाने के लिए जाता और रात भर उस मैजिकल ट्री हाउस में रुककर हीरे साथ में लेकर घर आता और दूसरे दिन उन्हें बेचकर वो पैसे कमाता और अपनी जरूरतें पूरी करता। धीरे धीरे उसकी तरक्की होने लगी और वो जल्द ही नया घर, नई कार ले लेता है। लेकिन कहते हैं ना कि धनिक के दुश्मन पचास। ठीक उसी तरह माधव का पड़ोसी उसकी इस तरक्की से उस पर बहुत जलने लगा था और वो उसके तरक्की का राज जानने की कोशिश करता रहता था। वो कहता है,
अरे आखिर ये माधव भिखारी कहीं का इतना अमीर कैसे बन गया? इसके तरक्की का राज आखिर है क्या? मैं पता लगाकर ही रहूंगा।
हर महीने की तरह इस महीने भी माधव खजाना लाने के लिए जंगल जाता है। उसके पीछे पीछे उसका पड़ोसी लल्लन भी चुपके से जाता है और वो माधव को उस मैजिकल ट्री हाउस में हीरे बटोरते हुए देख लेता है। लेकिन माधव के जाने के बाद लल्लन चुपके से उस ट्री हाउस में जाता है और वहां से ज्यादा हीरे उठाने लगता है। उसकी इस हरकत को मैजिकल पेड़ भांप लेता है और वो कहता है, अरे तुम कौन हो? क्या तुम्हें इस खजाने का नियम पता नहीं? तुमने दूसरी बार इन हीरो को लेने की कोशिश की है, इसलिए अब तुम्हें मैं श्राप देता हूं। आज के बाद तुम एक बिल्ली बनकर अपनी जिंदगी बिताओगे।
ऐसा कहते ही लल्लन एक बिल्ली बन जाता है, जिसके बारे में माधव को कुछ भी पता नहीं रहता। इस तरह से माधव हर महीने उस मैजिकल ट्री हाउस में जाता और वहां से चाहिए जितने हीरे लेकर घर वापस आ और उन्हें बेचकर अपनी जिंदगी गुजारता है।